Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai design. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग पैंट सलवार की कटिंग और स्टिचिंग सब कुछ इसी एक वीडियो में सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, हमने जिस कपड़े को सलवार बनाना है इस तरह से डबल फोल्ड में ले लेना है। मैंने इस तरह से डबल फोल्ड में रखा है और कपड़े को हम लोग लंबाई में नहीं फोल्ड करेंगे, इसको इस तरह से विड्थ में फोल्ड करेंगे। इस तरह से फोल्ड करने के बाद अब हम दो इंच इस तरह से ऊपर की तरफ बेल्ट के लिए निकाल लेंगे। ऊपर से सबसे पहले हम बेल्ट के लिए दो इंच मार्क करेंगे, निशान लगा देंगे। अगर आपका ऊपर का कपड़ा थोड़ा ऊपर नीचे है तो आप उसको सही से पहले बराबर कर लीजिएगा। इस तरह से हम पूरी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये लाइन ड्रॉ करने के बाद अब हम अपने शलवार की पूरी लंबाई लेंगे। तो बेल्ट जितना हमने निकाला है ऊपर का दो इंच, वहाँ से छोड़ के अब नीचे की साइड जितनी भी लंबाई आपको शलवार में रखनी है पूरी वो ले लीजिएगा। इस तरह से ये निशान लगाने के बाद अब हम नीचे की तरफ अपना कपड़ा फोल्ड करने के लिए लेंगे। तो ये भी हम दो इंच पर मार्क करेंगे, यानी कि दो इंच पर निशान लगाएंगे ये, और ऊपर भी हमने दो इंच बेल्ट के लिए लिया है। अब हम इधर से कमर के लिए नाप लगाएंगे। तो जितनी भी हमारी कमर है उसका हम चौथा भाग निकाल के उतना ही निशान लगा लेंगे। अभी हम लोग मार्जिन के कपड़े के लिए कोई प्लस नहीं करेंगे। इस तरह से हमको कमर का चौथा भाग निकालना है। ये मैंने नौ इंच लिया है, मेरी कमर है छत्तीस इंच, उसमें से मैंने चौथा भाग निकाला तो नौ आया। इस तरह से मैंने नौ इंच पर मार्क किया। अब इस तरह से अब हम यहाँ पर आसन के लिए नीचे की तरफ निशान लगाएंगे। तो ये निशान हमने जितनी कमर आई है उतना ही हम यहाँ पे लेंगे, उसमें से हाफ इंच प्लस कर लेंगे, ठीक है। तो मेरा नौ इंच कमर आया, वहाँ पे मैंने हाफ इंच प्लस किया तो साढ़े नौ आ गया। इस तरह से मैंने साढ़े नौ इंच पर ये निशान लगाया। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, इधर से जितनी हमने कमर ली है उसका हमने वहाँ पे चौथा भाग निकाला था, लेकिन यहाँ पे हम तीसरा भाग निकाल के इस तरह से मार्क करेंगे। तो मेरी कमर है छत्तीस, तो मैंने बारह इंच पर ये मार्क कर लिया है। इस तरह से अब ये लाइन, ये निशान हमको मिला देना है। इस तरह से ये निशान मिलाने के बाद अब हम यहाँ पे इस तरह से शेप दे देंगे, यानी कि हल्की सी गोलाई दे देंगे। तो ये मैंने इस तरह से शेप दे दिया है इसका। इसी तरह से हमको शेप देना है। इतना हमारा कंप्लीट हो गया है।
इसके बाद फ्रेंड्स अब हमको क्या करना है, जो हमारी कमर है उसका हम सेंटर निकालेंगे। तो इस तरह से इंची टेप रखेंगे और इसको फोल्ड कर देंगे जितना हमारा है कमर, इस तरह से हमको इसका सेंटर निकाल लेना है। ये मैंने सेंटर निकाल लिया। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, नीचे की तरफ जो हमने लंबाई का निशान लगाया था ना, उसमें इस तरह से हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अभी इसमें कोई नाप का निशान नहीं लगाना है, केवल इस तरह से हमको पूरे में ही लंबाई का इस तरह से निशान लगा लेना है फिटिंग डालने के लिए। इस तरह से मैंने एक लाइन ड्रॉ कर ली है, ये कोई नाप का निशान अभी नहीं है। इस तरह से लाइन ड्रॉ करने के बाद अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा हिप का निशान लगाया था ना हम लोगों ने, इस तरह से हम इसका भी बिल्कुल सेंटर निकालेंगे। कमर का हमने सेंटर निकाला और यहाँ पर भी हम सेंटर निकाल लेंगे। तो इतना सेंटर निकालने के बाद अब हम इस तरह से इंची टेप रख के देखेंगे कि कितना इंच है। जितना इंच इधर आया इतना ही हम बिल्कुल नीचे साइड से जो हमारी नाप के निशान था ना, इस तरह से हम इंची टेप रखेंगे और बिल्कुल सेंटर निकाल लेंगे यहाँ का भी। तो हमने तीनों का सेंटर निकाल लिया। अब ये सेंटर निकालने के बाद इस तरह से हम अपना इंची टेप रखेंगे, ठीक है। ये इंची टेप रखने के बाद इस तरह से हम पूरे मार्क कर लेंगे और पूरे में लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमको बिल्कुल सेंटर से लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, बिल्कुल अपनी लंबाई से नीचे तक इस तरह से इंची टेप रखेंगे और इसका हम सेंटर निकालेंगे। तो जिस तरह से हमने इंची टेप रखा इसको इस तरह से डबल फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करने के बाद ये हम अपनी लंबाई का बिल्कुल सेंटर निकाल लेंगे। ये हमारा सेंटर आ गया। अब जितना ही हमने ये निकाला, अब नीचे की तरफ जो हमने बीच का सेंटर निकाला इस तरह से इंची टेप रखेंगे। अब हम इतने बीच का सेंटर निकाल लेंगे। तो इस तरह से फिर से हमको इंची टेप डबल कर देना है और इस तरह से हमने यहाँ पे भी मार्क कर लिया। तो फ्रेंड्स इतना कंप्लीट हो गया है। इतना कंप्लीट करने के बाद अब हमको मोहरी का निशान लगाना होगा। तो मोहरी जैसे हमको बारह इंच तेरह इंच जितने की बनानी है उसका हम हाफ कर लेंगे। हाफ करने के बाद फिर जैसे कि हमने बारह इंच की बनाई उसका हाफ किया छः इंच आया। अब छः इंच में हाफ इधर होना चाहिए और हाफ इधर होना चाहिए, यानी कि तीन इंच इधर और तीन इंच इधर। इस तरह से हमको दोनों साइड बराबर ही लेना है सेंटर से। इस तरह से हमको दोनों साइड मार्क कर देना है। ये निशान लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे, ये अपने नी राउंड का निशान लगाएंगे। तो जितना भी हमारा नी राउंड है उसका हम डबल कर यानी कि हाफ कर लेंगे। हाफ करने के बाद इधर आधा करेंगे, जितना भी हमारा नी राउंड है उसका हाफ करेंगे। हाफ करने के बाद इधर आधा करेंगे सेंटर से और सेंटर के उस पार आधा करेंगे। तो ये मेरा नी राउंड है अठारह इंच, तो अठारह का मैंने हाफ किया, आठ आया, आठ का फिर से मैंने हाफ हाफ दोनों तरफ लगाया तो चार चार इंच आया। तो इस तरह से मैंने चार चार इंच पर ये निशान लगाया। अब हमको ये जो हमने उसके फिर से सेंटर निकाला था ना, तो जितना हमने नी राउंड लिया है उससे हम एक इंच कम कर देंगे। तो हमने वहाँ पे आठ इंच पर लगाया तो यहाँ पे हम लोग सात इंच पर लगाएंगे, तो ये हमारा साढ़े तीन तीन इंच आ जाएगा दोनों साइड में। तो इस तरह से हमको दोनों साइड साढ़े तीन तीन इंच पर निशान लगा देना है। ये निशान लगाने के बाद अब हमने नीचे की साइड जो दो इंच पर मार्क किया था ना और एक्स्ट्रा कपड़ा फोल्ड करने के लिए इस तरह से पूरे में ही हम इस तरह से दो इंच लेके पूरे में कप निशान लगा देंगे। इस तरह से हमने निशान लगा दिया है कपड़ा फोल्ड करने के लिए। अब हमने ये जो निशान बनाए हैं ना, इनको इसी तरह से मिलाना है। दोनों साइड इस तरह से हम इनको मिला देंगे। तो फ्रेंड्स मैं इनको मिला देती हूँ। तो जिस तरह से हमारे निशान आए हैं उसी शेप में हमारे ये निशान भी मिलने चाहिए। इस तरह से मैंने इसको मिला दिया है और सेम ऐसे ही हम दूसरे साइड को भी मिला देंगे। तो फ्रेंड्स ये हमारा निशान कंप्लीट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको इसी तरह से कट कर लेंगे जिस तरह से हमने इसमें निशान लगाया है। तो ये मैंने इसको कट कर लिया है फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, ये हमारा फ्रंट पार्ट की कटिंग हुई है, सिर्फ हमने दो फोल्ड में लिया था ना। अब हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो बैक पार्ट की कटिंग करने के लिए भी हम दो फोल्ड में लेंगे। जो भी कपड़ा बचा है उसको इसी तरह से रखने के बाद जो हमने फ्रंट पार्ट की कटिंग करी है उसको इस तरह से ऊपर ही रखेंगे। तो इस तरह से रखने के बाद अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये नापेंगे। तो ये हमारा कितना इंच है, तीन इंच है ना। इधर भी हम आगे की तरफ तीन इंच बढ़ा देंगे। इस तरह से हमने ये तीन इंच बढ़ाया। अब हम क्या करेंगे, जितना हमने नीचे की तरफ बढ़ाया उतना ही हम ऊपर की तरफ भी बढ़ा देंगे। अब हम ये इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये लाइन ड्रॉ करने के बाद फिर से जो हमने ऊपर आगे की तरफ बढ़ाया था उसमें भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, जैसे हमने फ्रंट पार्ट में शेप दिया था सेम वैसे ही इसमें भी हम शेप दे देंगे। तो ये शेप देने के बाद अब हम फिर से ऊपर की तरफ भी फ्रंट, फ्रंट पार्ट से हम बैक पार्ट को ऊपर की तरफ दो इंच एक्स्ट्रा लेते हैं। इस तरह से हमने ऊपर की तरफ मार्क कर दिया।
ये निशान लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे, इधर हमारा आगे साइड फ्रंट पार्ट का जितना है उतना ही बैक पार्ट का भी रहेगा, लेकिन ऊपर की तरफ इस तरफ से हमको दो इंच एक्स्ट्रा लेना होता है। इस तरह से हमने मार्क कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, नीचे की साइड हम दो दो इंच पूरे कपड़े में मार्क करेंगे। इस तरह से हमने दो इंच पर निशान लगाया। तो ये दो इंच अब हम क्यों ले रहे हैं एक्स्ट्रा मार्जिन के कपड़े के लिए, क्योंकि हमने फ्रंट पार्ट में बिल्कुल फिटिंग के कपड़े में ही कट किया है, हमने कोई मार्जिन नहीं लिया, इसलिए हम दो इंच मार्जिन लेके कपड़े को कट करेंगे। इस तरह से अब हम क्या करेंगे, इधर साइड का हमारा बिल्कुल जितना फ्रंट पार्ट है उतना ही बैक पार्ट भी रहेगा। तो सेम जितना हमने फ्रंट पार्ट में कट किया था उसी तरह से हमको निशान लगा लेना है। अब ये निशान लगाने के बाद फ्रंट पार्ट को हटाने के बाद उसी तरह से हम इसको कट कर लिए हैं। इतना कट करने के बाद अब हम लोग हम लोग इसकी स्टिचिंग सीखने वाले हैं। तो चलिए मशीन के ऊपर। तो इस तरह से हमने फ्रंट पार्ट को लिया हुआ है। सबसे पहले हम इसका आसन जोड़ लेंगे। तो हमको सबसे पहले फ्रंट पार्ट के कपड़े में आसन जोड़ लेना है और सिलाई लगाते समय हमको ध्यान रखना है कि हमारा सिर्फ हाफ इंच का कपड़ा ही बाहर जाए, ज़्यादा कपड़ा नहीं जाना चाहिए। इस तरह से हमने फ्रंट पार्ट की सिलाई लगा ली है। अब हम बैक पार्ट की भी आसन जोड़ लेंगे। तो मैं बैक पार्ट का भी आसन जोड़ लेती हूँ। इस तरह से फ्रेंड्स हमने दोनों के आसन जोड़ लिए हैं, फ्रंट पार्ट के और बैक पार्ट के। अब हम क्या करेंगे, बैक पार्ट को नीचे रखेंगे, फ्रंट पार्ट को ऊपर, और उल्टे में मतलब कि सीधे में सीधा सीधा हमारा अंदर साइड रहेगा, उल्टा हमारा दोनों के बाहर साइड रहेंगे। इस तरह से रखने के बाद अब हम क्या करेंगे, ये अपने किनारे सिलाई लगा लेंगे। जो हमारे साइड में सिलाई लगानी है ना, उनको जोड़ लेंगे। तो फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों को इस तरह से रखने के बाद ये साइड के जोड़ लेंगे। तो यहाँ पे भी हमको ध्यान रखना है कि केवल हाफ इंच ही हमको सिलाई के बाहर कपड़ा जाए, ज़्यादा एक्स्ट्रा ना जाए, वरना फिर हमारी फिटिंग में दिक्कत आएगी। इस तरह से हमको दोनों साइड जोड़ लेनी है। तो ये मैं दोनों साइड जोड़ लेती हूँ। तो फ्रेंड्स ये हमारे दोनों साइड जुड़ गए हैं, आप देख सकते हो। इस तरह से जोड़ने के बाद अब हम क्या करेंगे, नीचे मोह ये जो हमने फोल्ड करने के लिए कपड़ा कट किया था ना, सबसे पहले अब हम इसको फोल्ड करेंगे। तो इसको हम उल्टे साइड रखते हैं इस तरह से, और इसको हम जो मार्जिन वाला कपड़ा है एक इधर एक इधर इस तरह से मिला देंगे और इसको हाफ इंच पहले फोल्ड करेंगे। इस तरह से हमने हाफ इंच फोल्ड किया और हाफ इंच पर ही फोल्ड करने के बाद सिलाई लगा लेंगे यहाँ पे।
ये सिलाई हमारी लग के कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको डेढ़ इंच तक फोल्ड करेंगे। डेढ़ इंच क्योंकि हमने नीचे की तरफ दो इंच कपड़ा लिया था ना, तो हाफ इंच हमने पहले फोल्ड कर दिया। अब हम डेढ़ इंच ये फोल्ड कर देंगे तो हमारा पूरा दो इंच कपड़ा नीचे से फोल्ड हो जाएगा और हमारी लंबाई उतनी ही बनी रहेगी। इस तरह से हमने दो डेढ़ इंच पर फोल्ड करने के बाद हमने इस तरह से सिलाई लगा ली है। इसके बाद फ्रेंड्स अब हम दूसरे पैर के नीचे का साइड भी फोल्ड हम इसी तरह से कर लेंगे सेम। तो ये मैंने कर लिया है। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे नीचे से ही। अब हमको नीचे की साइड से जो हमारा फिटिंग है, फिटिंग साइड से हम नीचे का पूरा सिलाई लगाएंगे इस तरह से। तो यहाँ पे भी सिर्फ हमको हाफ इंच ही निकालना है कपड़े को सिलाई के बाहर की तरफ से। इस तरह से हम पूरे में सिलाई लगा लेंगे फिटिंग में। और इस तरह से यहाँ पे हमको इस तरह से गोलाई देना है। तो इस तरह से हम सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पे आप दो सिलाई लगा लीजिएगा। इससे क्या होगा कि हमारी सिलाई पक्की हो जाएगी अच्छे से। इस तरह से हमने सिलाई कंप्लीट कर ली है फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, ऊपर की तरफ जो हमारा बेल्ट बचा है वो हम कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले हमने ऊपर की तरफ कंप्लीट करना है। तो इसको क्या करेंगे, हाफ इंच तक हम ऊपर की तरफ इस तरह से मार्क कर लेंगे। सबसे ज़्यादा मेन पॉइंट हमारा यही होता है, अगर यहाँ पे हमारा बेल्ट अच्छा बन गया तो हमारा पैंट बहुत ही अच्छा फिटिंग आता है। इस तरह से हमने हाफ इंच पर मार्क किया और इस तरह से हमको फोल्ड करना है। तो हम इस तरह से पूरे में ही पूरे राउंड में मार्क करेंगे, निशान लगाएंगे और इस तरह से फोल्ड करेंगे, ठीक है। और ये हमने दो इंच पर ही निशान लगाया था ना, तो दो इंच हमारा इस तरह से पूरे में पूरे राउंड में हमको दो इंच पर निशान लगाना है। ये मैंने फ्रंट पे लगा लिया। अब हम लोग बैक साइड भी लगा लेंगे सेम ऐसे ही। तो हाफ इंच ऊपर की तरफ पहले लगाएंगे इस तरह से। पूरे ही राउंड में हमको हाफ इंच निशान लगा लेना है। अब हम ऊपर बिल्कुल कपड़े से दो इंच नीचे की तरफ इस तरह से मार्क कर लेंगे, जिस तरह से हमने फ्रंट पार्ट में किया था। ये निशान कंप्लीट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो हाफ इंच पर हमने मार्क किया है उतना फोल्ड करके हम सिलाई लगाएंगे। इस तरह से हम अपने कपड़े को अच्छे से रखेंगे जिससे कि हमारे दूसरे कपड़े में सिलाई ना लगे। इस तरह से हमको इसको फोल्ड करना है।
और फोल्ड करने के बाद पूरे राउंड में इसे ऐसे ही जैसे हमने निशान लगाया है, इस तरह से हम सिलाई लगा लेंगे। तो ध्यान रहे इसमें हम मार्क करके ही सिलाई लगाएंगे, अगर थोड़ा भी इधर उधर हुआ तो फिर हमारी फिटिंग बहुत ही ख़राब हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये मैंने पूरे राउंड में सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने दो इंच पर मार्क किया था पूरा उतना जितना हमने निशान लगाया था वहीं से कपड़े को पूरा फोल्ड करेंगे और इस तरह से हम निशान पे ही पूरे में सिलाई लगा लेंगे। पूरे राउंड में हमको सिलाई लगानी है। तो ये सिलाई भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। इसके बाद पूरे में हम यहाँ पे जहाँ से हमने सिलाई शुरू की थी उससे कम से कम दो इंच पहले ही हम रुक जाएंगे और धागे को कट कर लेंगे। पूरे में सिलाई नहीं लगाएंगे। यहाँ से हम लास्टिक डालेंगे, इतना हमको छोड़ के रखना है। अब हम क्या करेंगे, लास्टिक लेंगे। तो लास्टिक हमको कितनी लेनी होती है, जितनी हमारी कमर है उसमें से हम बारह इंच कम करके लेंगे। तो आपकी कोई भी साइज हो, जितना साइज है कमर का उसमें से आप बारह इंच कम कर दीजिएगा और उतनी ही लास्टिक ले लीजिएगा। ये मैंने लास्टिक ले ली, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको पिन से सिक्योर कर लेंगे इस तरह से। इसके बाद जो हमने कपड़ा छोड़ा है ना सिलाई से, इस तरह से वहीं से इसको अंदर की ओर डालेंगे और पूरे कपड़े को अंदर डालते हुए पूरे को सेफ्टी पिन, जो हमने ये सेफ्टी पिन निकाला है, इसी तरह से इसको निकाल लेंगे बाहर की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये मैंने निकाल लिया है पूरा अंदर डाल के, ठीक है, अपने बेल्ट के अंदर मैंने डाला। अब हम इस रबड़ को क्या करेंगे, इस तरह से पूरे में इलास्टिक में सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमने इलास्टिक को बिल्कुल सिक्योर कर दिया है सिलाई लगा के। अब हम इसको पूरा अंदर कर देंगे। इस तरह से अंदर करने के बाद जो हमने जितने में सिलाई नहीं लगाई थी वहाँ पे भी इस तरह से इसको रबड़ को बढ़ा के सिलाई लगा देंगे। और ध्यान रहे कि हमारी रबड़ में सिलाई नहीं लगनी चाहिए, सिर्फ और सिर्फ हम कपड़े पे सिलाई लगाएंगे इस तरह से। तो ये हमने सिलाई कंप्लीट कर ली है फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, ये जो भी हमारा कपड़ा है ना, पूरे ही बेल्ट में हम थोड़ा, यानी कि जितनी चुन्नट हमारी एक जगह होगी, पूरे ही बेल्ट में, पूरे कमर में हम इस तरह से कपड़े को कर लेंगे। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, रबड़ को सिक्योर करने के लिए इसमें बीच में सिलाई लगाएंगे। तो चलिए सिलाई लगाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें हमको सिलाई किस तरह से लगानी है, सबसे पहले हम कपड़े को इस तरह से खींचेंगे और मशीन की सहायता से इसको दबा लेंगे इतना। तो अब हम क्या करेंगे, कपड़े को इस तरह से पकड़ेंगे और पूरा कपड़े और लास्टिक को इस तरह से हाथ से दबा के रखेंगे और पीछे की तरफ से एक हाथ से कपड़े को हल्का हल्का खींचते जाएंगे।
तो सेम प्रोसेस हमको पूरे बेल्ट में करना है। इस तरह से हमारा बेल्ट कंप्लीट हो गया है। आई होप आप लोगों को वीडियो समझ में आया होगा। तो फ्रेंड्स, ये रहा हमारे पैंट का पूरा लुक। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना।